Hello friends, welcome back to my channel healthy lifestyle with Preeti. Aaj ki video में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपना follicular monitoring की रिपोर्ट। तो जब मैं कंसीव करने के लिए ट्राई कर रही थी, डॉक्टर के पास गई थी, तो वहाँ पे मेरा जो है ये हुआ था follicular monitoring. तो उसकी रिपोर्ट जो है वो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक मेरे जो व्यूवर्स हैं उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया था, कमेंट किया था कि मैं अपनी जो है रिपोर्ट उनके साथ शेयर करूँ, बट थोड़ा सा जो है डिले हो गया है। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ सॉरी है इसके लिए कि रिपोर्ट शेयर करने में जो है थोड़ा सा टाइम हो गया मुझे। तो अभी मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ ये वाली रिपोर्ट वो तब की है जब मैं जो है एक डॉक्टर के पास हम गए थे, वहाँ पे मेरी जो है रिपोर्ट हुई थी और उन्होंने बोल दिया था कि तुम्हारी जो एग की क्वालिटी है वो बिल्कुल अच्छी नहीं है। तो ये वो वाली रिपोर्ट है। और जब मैंने कंसीव किया था जो वो रिपोर्ट मेरी हुई थी वो भी मैं आपके साथ जो है शेयर करूँगी। तो अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने आपको बताया है कि मैंने कैसे कंसीव किया है, क्या क्या जो है कॉम्प्लिकेशन वगैरह आई थी, तो आप वो वीडियो जाके देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। तो ये जो रिपोर्ट है मैंने तब करवाई थी जब मेरा जो है एक अपने पास के ही डॉक्टर से जो है ट्रीटमेंट चल रहा था और कंसीव नहीं हुआ था तीन चार मंथ ट्राई करने के बाद। ये मेरी सबसे पहली रिपोर्ट थी। उसके बाद की जो शीट होती थी वो अपने पास ही रख लेती डॉक्टर, वो मुझे नहीं देते थे। तो ये वाली रिपोर्ट जो है वो मेरे पास है और मैं आपके साथ जो है इसको भी शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले जो उन्होंने मेरा जो है अल्ट्रासाउंड किया था वो टीवीएस अल्ट्रासाउंड होता है, वो किया था पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस को, यानी कि पंद्रह जनवरी जो थी उसको उन्होंने मेरा जो है अल्ट्रासाउंड किया था और डे टेन था उस दिन मेरा। और जो लेफ्ट ओवरी है, ये लेफ्ट ओवरी है, ये राइट ओवरी है और ये लेफ्ट ओवरी है। तो लेफ्ट में राइट में जो था वो नाइन एम एम और eight point five M M का जो है एग था। और जो ये था लेफ्ट ओवरी है उसमें एट एम एम और seven point five M M M M के थे। बाकी होते हैं और भी, लेकिन वो जो है क्योंकि ग्रोथ नहीं कर रहे होते हैं डे टेन तक वो अच्छे से नहीं होते हैं, तो इसलिए उनको वो काउंट नहीं करते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है इंजेक्शन का नाम जो कि वो मुझे देते थे, तो उस उस वाले इंजेक्शन का नाम उन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है। वो मुझे डे टेन पे दिया था उन्होंने। अल्ट्रासाउंड होता था और इंजेक्शन भी लगाते थे वो, तो वो यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है। उसके बाद जो है आपको जो है एक दिन छोड़ के एक दिन बुलाते हैं और आपका जो है टीवीएस अल्ट्रासाउंड होता है, ट्रांस वजाइनल अल्ट्रासाउंड। तो वो मेरा किया था उन्होंने। फिर डेट जो ट्वेल्व था उस पर किया, तो जो एग था उसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ गया था। इतना अच्छे से ग्रोथ जो है वो नहीं कर रहे थे उस टाइम डॉक्टर के अकॉर्डिंग, और वो मुझे डोज भी काफ़ी हैवी दे रहे थे इंजेक्शन में फिर भी। और उसके बाद जो ये वाला था वो ट्वेल्व हो गया था और ये नाइन पॉइंट फाइव। तो ये वाला एग जो था वो थोड़ा सा अच्छे से ग्रो कर रहा था, बट उसके बाद डे फोर्टीन पे जब उन्होंने अल्ट्रासाउंड किया तो ये वाले सेम थे।
ये वाला जो है सेम था, बस ये जो ट्वेल्व था उसकी जगह फोर्टीन एम एम हो गया था। उसके बाद जब उन्होंने मुझे डे सेवनटीन पे बुलाया तो ये वाले जो था वो सेम था। राइट ओवरी में जो है मेरे जो एग थे वो सेम थे और जो लेफ़्ट वाली ओवरी में उसमें जो फोर्टीन वाला था वो रप्चर हो गया था डे सेवनटीन पे, पर उसका जो साइज़ था वो अच्छे से क्योंकि नहीं था और जो एग हमारे बेबी सॉरी <clears throat> जो एग जो है वो फर्टिलाइज होता है उसके लिए वो कैपेबल नहीं था और वो रप्चर हो गया था, यानी कि तो उसके बाद कंसीव नहीं कर पाते। तो यहाँ पे उन्होंने जो है रोक दिया था। फिर उसके बाद इंजेक्शन वगैरह कुछ नहीं दिए थे क्योंकि एग रप्चर हो गया था। तो उसके बाद उन्होंने बोला था कि नेक्स्ट मंथ जो होगा वो अल्ट्रासाउंड वगैरह करेंगे और तब जाके वो चेक करेंगे। फिर उन्होंने ये जो मेरा अल्ट्रासाउंड हुआ था ये हुआ था जनवरी में। उन्होंने फिर फरवरी और मार्च तक जो था मेरा ये follicular monitoring जो है वो किया था। लेकिन जो फरवरी और मार्च की रिपोर्ट थी वो उन्होंने अपने पास ही रखी हुई थी, क्योंकि वो बोल रहे थे कि तुम्हारे क्योंकि एग अच्छे से नहीं बन रहे हैं, क्वालिटी वगैरह जो है अच्छी नहीं है, इतने मेडिसिन इतने इंजेक्शन देने के बाद भी, तो तुम्हारा जो है हम आईवीएफ ट्रीटमेंट जो होता है वो करेंगे। तो इसलिए वो जो रिपोर्ट्स वगैरह होती थी वो सब कुछ वो अपने पास ही रखती थी, वो मुझे नहीं दिया था उन्होंने। तो इससे मुझे जो है कोई फ़ायदा बिल्कुल भी नहीं हुआ था। आ, मुझे ये हॉस्पिटल से कुछ भी जो है फ़ायदा वगैरह कुछ नहीं हुआ था। तो फिर मैंने जो था मार्च में इस वाले हॉस्पिटल से जो है अपना ट्रीटमेंट अपने हमने रोक दिया था और उसके बाद वहाँ पे नहीं कराया था। अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो आ, मेरी जो रिपोर्ट है जो मैंने कंसीव किया था, अभी मैं आपको वो वाली रिपोर्ट अपनी जो है वो दिखाती हूँ। तो ये वाली जो है वो मेरी वो रिपोर्ट है जब मैंने कंसीव किया था जिस हॉस्पिटल में। तो जहाँ पे मैंने कंसीव किया था ये वाली रिपोर्ट है वो। तो सबसे पहले मैं वहाँ पे गई थी जून में, थर्टी जून को। तो सबसे पहले मेरा अल्ट्रासाउंड हुआ था चेक करने के लिए कि आ, क्या पोजीशन है, क्या एग वगैरह कैसे बनते हैं। तो उसके लिए मेरा जो है अल्ट्रासाउंड हुआ था ये वाला। तो राइट ओवरी में ये लिखा हुआ है और लेफ्ट में ये लिखा हुआ है। I think five होंगे इतने का, ये कोई सिस्ट वगैरह होंगे उसके बारे में लिखा हुआ है। यहाँ पे जो है यूट्रस का साइज लिखा हुआ है, उसकी पोजीशन वगैरह लिखी हुई है। और जो मेरा सेप्टेड यूट्रस था वो यहाँ पे लिखा हुआ है, क्योंकि मुझे जो था सेप्टेड यूट्रस की प्रॉब्लम थी और उसी की वजह से जो है मेरा सर्विकल सर्कलाज जो होता है, बच्चेदानी के मुंह पे जो टाका लगता है वो भी हुआ था, वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। और आगे भी मैं एक वीडियो में जो है शेयर करने वाली हूँ उसके बाद क्या क्या आपको प्रिकॉशन वगैरह लेने होते हैं उस सब के बारे में। तो ये उसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। और उसके बाद जो है मेरा यहाँ पे सारी चीज़ों के बारे में लिखा हुआ है। जो फॉलिक वन होता है, फॉलिक टू, माइल्ड पीसीओडी थी उनके बारे में लिखा हुआ है। और जो लास्ट पीरियड की मेरी साइकिल थी वो थी पाँच सात दो हज़ार इक्कीस।
जो मतलब अगली वाली आनी थी वो वाली। तो यहाँ पे पाँच तारीख यहाँ पे लिखी हुई है। तो उन्होंने मुझे जो था फिर सेकंड डे बुलाया था पीरियड के। तो क्योंकि मेरा जो पीरियड है वो पाँच तारीख को आया था तो उन्होंने मुझे छः तारीख को यहाँ पे बुलाया था। और उसके बाद यहाँ पे यूट्रस या जो राइट ओवरी होती है उसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। ओएस के बारे में यहाँ पे है। एंडोमेट्रियम जो आपका होता है उसकी जो थिकनेस है वो सिक्स एम एम है। और जो फॉलिक थे वो यहाँ पे लिखे हुए हैं कि five to six to seven जो है स्मॉल follicular है। और जो ये है आपकी राइट वाली सॉरी आपकी जो लेफ़्ट वाली ओवरी है उसमें जो है एफ़ वन यानी कि एक है और वो है thirteen into ten M M का। तो ये जो मेरा अल्ट्रासाउंड हुआ था वो हुआ था सिक्स छः तारीख को, यानी कि मेरे पीरियड के अगले दिन। और यहाँ पे ये लिखा हुआ है और उसकी जो पिक्चर्स वगैरह थी वो यहाँ पे है। तो यहाँ ये जहाँ मैंने कंसीव किया था वहाँ पे मेरा अल्ट्रासाउंड जो होता था I think एक दिन छोड़ के जो है मेरा अल्ट्रासाउंड होता था। स्टार्टिंग में जो होता है वो आपके दो तीन दिन भी छोड़ देते हैं। तो फिर उसके छः तारीख के बाद मेरा जो उन्होंने बुलाया था मुझे वो बुलाया दस तारीख को। और जो मेरी राइट ओवरी थी उसमें थे चार follicular, यानी कि जो अंडे होते हैं आपके वो चार थे। इसको जो है अंडों की जांच भी बोलते हैं। अब follicular क्या होते हैं, क्योंकि अंडे जो होते हैं वो आप आंखों से नहीं देख सकते हो, और जो अंडा होता है वो एक पानी की थैली के अंदर होता है और उसको follicle बोलते हैं। तो जो जांच होती है वो एक्चुअली follicle की जो ग्रोथ होती है उसको ही चेक करके देखते हैं कि अंडों की जो ग्रोथ है वो कितनी हो रही है, उसके हिसाब से वो अंडों की जो ग्रोथ है उसको चेक कर लेते हैं। तो इसलिए इसको follicular monitoring बोलते हैं, क्योंकि अंडे जो है हम उनको आंखों से नहीं देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो मेरी राइट ओवरी थी उसमें जो थे फोर एग थे, और जो लेफ्ट ओवरी थी उसमें थ्री एग थे, F one, F two, F three. और जो थिकनेस थी वो थ्री एम एम, और जो उसकी थिकनेस थी वो यहाँ पे लिखी हुई थी, और उसकी जो पिक्चर्स वगैरह हैं वो यहाँ पे हैं। तो ये जो है यहाँ पे पिक्चर्स लगी हुई हैं उस वाले अल्ट्रासाउंड की जो मेरा दस तारीख को हुआ था, उसकी जो है यहाँ पे पिक्चर लगी हुई है, लेफ्ट ओवरी, राइट ओवरी और जो भी उसमें follicular वगैरह होते हैं उन सब की जो है ये इमेज है यहाँ पे। उसके बाद जो है मेरा अगला अल्ट्रासाउंड जो हुआ था, उसके बाद जो मेरा अगला अल्ट्रासाउंड उन्होंने किया था वो किया था थर्टीन को, यानी कि दस के बाद जो मेरा अल्ट्रासाउंड हुआ था वो हुआ था तेरह को। और उसमें जो follicular हमारे थे वो थे दो, जो कि बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे थे, वो हो गए थे नाइनटीन इंटू सेवनटीन और इलेवन इंटू नाइन। ये थोड़ा सा जो है छोटा था फर्टिलाइज होने के लिए, बट जो नाइनटीन इंटू सेवनटीन था वो अच्छा एग था अकॉर्डिंग टू डॉक्टर। और यहाँ पे जो राइट वाली ओवरी थी उसमें फोर्टीन इंटू ट्वेल्व का था। और जो एंडोमेट्रियम की जो थिकनेस होती है वो भी ठीक थी, और जो यूट्रस वगैरह की पोजीशन थी वो सब ठीक थी, सेप्टेड यूट्रस था वो उन्होंने मुझे बता दिया था। उसके बाद मेरा जो अल्ट्रासाउंड हुआ है वो हुआ है फिफ्टीन को, पंद्रह तारीख को, और उसमें जो था ये वाला एग जो था वो हो गया था twenty four into nineteen. Twenty तक जो आपका एग होता है वो काफ़ी अच्छा होता है बेबी के, अगर आप कंसीव करना चाहते हो उसके लिए। तो यहाँ पे मेरा जो एग था वो उसकी क्वालिटी वगैरह बहुत अच्छी थी, और सेवन जो सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन था वो भी ठीक था, बट जो ये वाला एग था वो बहुत ज़्यादा डॉक्टर बोल रहे थे कि काफ़ी अच्छा है और इस बार तुम्हारा जो है चांसेस हो सकते हैं प्रेगनेंसी के। तो बाकी जो सारी चीज़ें थी वो उन्होंने यहाँ पे लिखी हुई थी, और सिक्सटीन को भी उन्होंने मेरा जो है एक अल्ट्रासाउंड किया था उसके बाद, और उसमें जो एग था वो रप्चर हो गया था। तो यही जो है मेरा अल्ट्रासाउंड जो है उन्होंने किया था और उसकी जो है रिपोर्ट थी। उसके बाद जो था मैंने इस मंथ जो है कंसीव कर लिया था। तो आई थिंक जो मेरा ये वाला एग था वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का क्योंकि था, तो इसलिए मुझे ज़्यादा कुछ उस मंथ जो है प्रॉब्लम नहीं हुई थी। अभी क्या होता है कि आप जब कुछ सोचते हो उस पर भी काफ़ी चीज़ें जो है वो डिपेंड होती हैं, क्योंकि वो जो डॉक्टर थे उन्होंने मुझे इतना ज़्यादा मैं डर गई थी वहाँ पे या कुछ भी आप बोल सकते हो, उसकी वजह से जो था मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है वो हो रही थी, मैं काफ़ी स्ट्रेस ले रही थी, तो उसकी वजह से जो है शायद उसी की वजह से जो है मेरे जो अंडे की क्वालिटी है वो अच्छे से नहीं आ पा रही थी। लेकिन मार्च के बाद मैंने जो है ट्रीटमेंट स्टॉप कर दिया, उसके बाद मैंने कोई ट्रीटमेंट जो है नहीं लिया। उसके बाद क्योंकि आपके जब दिमाग में एक बार आ जाता है कि शायद कोई प्रॉब्लम है तो आप जो है फिर ट्राई बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो, तो उसकी वजह से जो है फिर मैंने दूसरे डॉक्टर को दिखाया एक बार कि क्या कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो उन्होंने बोला कि एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको जो है माइल्ड पीसीओडी है, मतलब पीसीओडी की आपको जो है प्रॉब्लम है, तो उसमें जो है अंडे नहीं बनते हैं अच्छे से, तो कंसीव नहीं हो पाता है। तो उन्होंने जो था अल्ट्रासाउंड वगैरह किए कि एक बार ट्राई अल्ट्रासाउंड करेंगे और देखेंगे कि आपके जो अंडे हैं वो कैसे बन रहे हैं, उनकी ग्रोथ जो है वो कैसे हो रही है। तो उन्होंने जब मेरा ट्रीटमेंट वहाँ पे स्टार्ट किया और पहले ही जो मंथ में मेरा जो है मैंने कंसीव कर लिया था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे नहीं आई थी, क्योंकि मुझे लगता है कि सही डॉक्टर के ट्रीटमेंट में और आप भी जो है स्ट्रेस वगैरह नहीं लेते हो तो उसकी वजह से जो है काफ़ी चीज़ें जो है वो सही हो जाती हैं। तो यही मेरा रिपोर्ट था follicular monitoring का मेरा जो रिपोर्ट है वो यही था, जो मैंने आपके साथ दोनों शेयर कर दिए, जब मैंने कंसीव नहीं किया था वो भी, और जब मैंने कंसीव कर किया था जिस मंथ वो वाला रिपोर्ट भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। अगर आपका इससे रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। मिलते हैं किसी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, stay safe, stay healthy.